हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल competitiveguider में। हम लोग हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास में धीमे धीमे बढ़ आगे बढ़ते हुए आज हम लोग रीति काल पर पहुंच चुके हैं। तो अगर आप लोग पहले वीडियो को नहीं देखे, अभी से पहले नौ वीडियो को अपलोड किया जा चुका है। अगर आप लोगों ने अगर पहले वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल के प्लेलिस्ट पे जाएं और सभी वीडियो को देखें। तो चलिए आज का सेशन यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास, जो सरस्वती पाण्डेय और गोविंद पाण्डेय जी के द्वारा लिखा गया है, जो PGT, TGT, UGC परीक्षाओं के लिए और साथ ही एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी यह बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे एंट्रेंस एग्जाम में ले लें तो यह JNU, DU, फिर उसका BHU, ये सभी एग्जाम, ये सभी जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उन सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए धीमे धीमे आगे बढ़ते आज हम लोग यहाँ शुरू करने वाले रीतिकाल। जी हाँ, यहाँ आपको दिखाई दे रहा है रीतिकाल। रीतिकाल में हम लोग देख रहे हैं पूर्व पीठिका। तो यहाँ से देखिए कुछ पॉइंट्स है जो बताया गया है। तो यहाँ देखें तो कहता है कि रीतिकाल का नामकरण विभिन्न विद्वानों के अनुसार निम्न है। कुछ विद्वान हैं जो यहाँ पे आपको रीतिकाल का नामकरण किए हैं या कुछ नाम दिए हैं। तो देखिए यहाँ पे रीति काव्य, रीति काव्य दिए हैं जिनका नाम है डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन। अलंकृत काल मिश्र बंधुओं ने दिए हैं जिनमें श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी, गणेश बिहारी शामिल हैं। उसके बाद रीति काल नाम दिया आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। श्रृंगार काल, श्रृंगार काल आचार्य विशंबर प्रसाद मिश्र दिए हैं। कलाकाल, कलाकाल डॉक्टर रामाशंकर शुक्ल जी ने दिए हैं और अंधकार काल त्रिलोचन जी ने दिए हैं। तो यहाँ से हम लोगों इस सब पॉइंट्स, जो भी ये पॉइंट्स थे, ये सभी को आपको नोट डाउन करने, ये सभी पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में सीधे सीधे कि बताइए अंधकार काल किसने कहा है, रीति काल को अंधकार काल किसने कहा है। तो आप ध्यान दीजिएगा यहाँ से कि रीति काल को अंधकार काल त्रिलोचन जी ने कहा। तो ये सभी पॉइंट्स आपको यहाँ से नोट करने हैं। तो चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़िए। तो यहाँ से कहता है कि रीति काल के प्रवर्तक के संबंध में विद्वानों में मतभेद है जो निम्न है। रीति काल के जो प्रवर्तक रहे उनके विद्वानों में मतभेद है। तो देखिए यहाँ पे प्रवर्तक बताया गया, रचनाकाल, प्रसोत्ता और कारण। यहाँ पे चारों पॉइंट्स आप देखेंगे तो यहाँ कृपाराम की बात किया गया है। कृपाराम 1541, उसका प्रसोत्ता इनके नहीं है और कालक्रम की दृष्टि यहाँ दिखाया गया है। फिर उसके बाद केशवदास, केशवदास 1555 से 1617 डॉक्टर नागेंद्र प्रसोत्ता हैं। रचनाकार व्यक्ति व्यक्तित्व की समृद्धि की दृष्टि से इनका कारण रहा है। चिंतामणि की बात करें तो यह चिंतामणि 1643 रामचंद्र शुक्ल अखंड परंपरा चलने की दृष्टि से यहाँ कारण देखा गया है। आगे की ओर बढ़े तो यहाँ से कहता है कि आचार्य विशंबर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने हिंदी साहित्य का अतीत में रीतिकाल का विभाजन निम्न ढंग से किया है। यहाँ से आचार्य विशंबर प्रसाद हिंदी साहित्य का अतीत जो है उसमें रीतिकाल का विभाजन किए हैं, जिनमें रीतिकाल को श्रृंगार काल और उसके साथ ही रीति धारा, रीतिबद्ध धारा और रीति मुक्त या स्वच्छंद काव्य धारा इन्होंने बताया। और फिर रीति काव्य, रीति धारा जो रीतिबद्ध धारा उसको दो भागों में डिवाइड किए, जिनमें लक्षणबद्ध धारा काव्य है और एक लक्ष्य मात्र काव्य है। और रीति मुक्त या स्वच्छंद धारा, स्वच्छंद काव्य धारा की बात करें तो इसमें रहस्योन्मुख काव्य और शुद्ध प्रेम काव्य में इन्होंने डिवाइड किया। चलिए आगे बढ़िए तो यहाँ से कहता है कि आचार्य विशंबर प्रसाद मिश्र ने श्रृंगार काल को तीन भागों में बांटा है, जो यहाँ से रीतिबद्ध दिखाई दे रहा है, रीति सिद्ध दिखाई दे रहा है और रीति मुक्त की बात करें। रीतिबद्ध में रचना रचना लक्षणों और उदाहरणों से युक्त होती है। रीति सिद्ध में रीति रीति की बंधी परिपाटी के अनुकूल स्वतंत्र काव्य रचनाएं हैं। रीति मुक्त में रीति परंपरा की साहित्यिक रूढ़ियों से मुक्त रचनाएं हैं। आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के अनुसार जो रीति सिद्ध कवि हैं वो डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार रीतिबद्ध कवि हैं। रीतिकाल के कवियों का संक्षिप्त वर्गीकरण निम्न ढंग से प्रस्तुत किया जा सकता है, जैसा कि यहाँ आपको दिखाई दे रहा है। ये रीतिबद्ध के हैं, जिनमें केशवदास, सेनापति, जसवंत सिंह, मतीराम देव, भिखारी दास, पद्माकर, ये सभी रीतिबद्ध के हैं। विशंबर प्रसाद मिश्र रीतिबद्ध और बिहारी लाल। उसके बाद यहाँ से रीति मुक्त की बात करें तो रसखान आते हैं, शेख आलम आते हैं, घनानंद ठाकुर, बोधा द्वि द्विदेश। उसके बाद यहाँ से देखिए तो बुद्ध चरित्र कवि, बुद्ध चरित्र कवि में रीति चेतस कवि आते हैं। रीति चेतस कवि में आते हैं चिंतामणि, जसवंत सिंह, भिखारी दास, प्रताप शाही और गवाल, ये आते हैं रति चेतस कवि में। काव्य चेतस की बात करें तो काव्य चेतस में मतीराम, भूषण देव और पद्माकर आते हैं। बच्चन सिंह, बच्चन सिंह के यहाँ देखिए तो यहाँ से रीति इतर काव्य, रीति मुक्त, रीति सॉरी मुक्त रीति कवि यहाँ पे आपको दिखाया गया है। अभिजात्य वर्ग बिहारी लाल और स्वच्छंद काव्यधारा में देखिए यहाँ पे बताया गया है आलम, धनानंद ठाकुर और द्विदेश, ठाकुर बोधा और द्विदेश, ये स्वच्छंद काव्यधारा के कवि रहे हैं। तो उम्मीद है यहाँ तक के पॉइंट्स आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले पॉइंट्स पे देखते हैं कि डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार रीतिकालीन कवियों का काल काल क्रमानुसार क्या है, किस प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। तो यहाँ से आपको दिखाई दे रहा चिंतामणि, इनका जो समय अवधि लिया गया यह सोलह सौ नौ से सोलह सौ पचासी। कुलपति मिश्र, इनका यहाँ समय नहीं दिखाया गया। कुमार मणि सोलह सौ पैंसठ। उसके बाद सोमनाथ, भिखारी दास, रसिक गोविंद जो सत्रह सौ तैंतालीस से अठारह सौ अड़तीस ईस्वी, देव सोलह सौ तिहत्तर से सत्रह सौ सड़सठ, अमीर दास सत्रह सौ तिरासी, गवाल सत्रह सौ इक्यानवे से सोलह सौ अड़सठ और प्रताप सिंह। तो ये यहाँ पे आपको दिखाया गया नागेंद्र के अनुसार। उसके बाद आगे बढ़िए तो यहाँ से देखिए आपको दिखाया गया है सर्वांग निरूपक कवि, सर्वांग निरूपक कवि, उसके बाद विशिष्ट विशिष्टांग निरूपक कवि। फिर यहाँ से हम लोग बात करते हैं तो यहाँ से देखिए सर्व सर्वरस निरूपक कवि में आ जाते हैं तोष, सुखदेव, रसकालीन सोलह सौ निन्यानवे से सोलह सत्रह सौ पचास, पद्माकर सत्रह सौ तिरपन से अठारह सौ तैतीस, राम सिंह उजियारे, चंद्रशेखर वाजपेयी, याकूब खां, बेनी प्रवीण, ये सभी चलाते हैं सर्वरस निरूपक कवि में। श्रृंगार रस निरूपक कवि में मतिराम आ जाते हैं, कृष्ण भट्ट देव ऋषि आ जाते हैं। छंदो निरूपक कवि की बात करें तो इसमें भूषण आ जाते हैं सोलह सौ तेरह से सत्रह सौ पंद्रह, मतिराम सोलह सौ सत्रह, सुखदेव मिश्र, माखन, दशरथ और राम सहाय। अलंकार निरूपक कवि की बात करें तो अलंकार निरूपक में भूषण जी आ जाते हैं, मतिराम जी आ जाते हैं, जसवंत 1626 से 1688, गोप 1761, रसिक सुमति, रघुनाथ बंदीजन, दुल्हा राम रसरूप, पद्माकर सोलह सौ तिरपन से अठारह सौ तैंतीस, सेवादास और गिरधर दास, ये सभी आ जाते हैं। अगर यहाँ से हम बात करें तो रीति कवि डॉक्टर नागेंद्र रीति मुक्त कवि और रीति सिद्ध कवि के रूप में ये देखते हैं। चलिए यहाँ से देखते हैं डॉक्टर नागेंद्र रीति रीति कवि में, तो रीति मुक्त कवि में इन्होंने बताया शेख शेख आलम को, धनानंद को जो सोलह सौ नवासी से सत्रह सौ उनचालीस रहे, बोधा को, ठाकुर को सोलह सत्रह सौ छियासठ से अठारह सौ तैंतीस, द्विदेश को अठारह सौ बीस से अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी। रीति सिद्ध कवि यहाँ से आपको बताया गया है सेनापति पंद्रह सौ नवासी, बिहारी लाल पंद्रह सौ पंचानवे से सोलह सौ तिरसठ, रसनिधि सोलह सौ तीन से सोलह सौ साठ, वृंद सोलह सौ तैतालीस से सत्रह सौ तेईस, नृप शंभु सोलह सौ संतावन से, नेवाज सोलह सौ अस्सी से, कृष्ण कवि सत्रह सौ बीस ईस्वी से, हट्ठी जी सत्रह सौ अस्सी से, विक्रमादित्य, राम सहाय, पजनेश और बेनी वाजपेयी अठारह सौ तेईस। तो यहाँ से ये सभी पॉइंट्स आपको दिखाए गए। तो चलिए आगे अब हम लोग बारी बारी से देख लेते हैं रीतिबद्ध कवि में प्रमुख रीतिबद्ध कवियों का कुछ संक्षिप्त विवरण है उनके जीवनी का। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग चिंतामणि त्रिपाठी की बात करें तो इनका जन्म देखिए यहाँ पे कवि दिया गया है, जन्म कवि का जन्म मृत्यु स्थान दिया गया है, कहाँ जन्म हुआ और कौन किन के आश्रय में रहे। तो यहाँ से चिंतामणि जी की बात सबसे पहले करी गई जो सोलह सौ नौ से सोलह सौ पचासी है, जो तिकवांगपुर, देखिए यहाँ से तिकवामपुर, जो शाहजी भोसला और शाहजहां के आश्रयदाता में रहे। भूषण की बात करें तो भूषण सोलह सौ तेरह से सत्रह सौ पंद्रह तिकवामपुर में भी इनका जन्म हुआ। शिवाजी और छत्रसाल, शिवाजी और छत्रसाल के यहाँ इनका आश्रय रहा। उसके बाद बात करें मतिराम जी की सोलह सौ सत्रह जो तिकवांगपुर के ही जन्म स्थान इनका है और जहांगीर जहांगीर के आश्रय में रहे। ज्ञानचंद ज्ञानचंद के भी रहे, भाव के यहाँ भाव सिंह हाड़ा के भी ये रहे और स्वरूप सिंह बुंदेला के यहाँ भी इनका आश्रय रहा। जसवंत सिंह की बात करें तो ये सोलह सौ छब्बीस से सोलह सौ अट्ठासी मारवाड़, ये मारवाड़ी प्रतापी राजा नरेश थे। सुखदेव मिश्र की बात करें तो ये कंपिला कंपिला राय रेली के इनका जन्म स्थान रहा। भगवत भगवंत राय खांची, राम मर्दन सिंह, देवी सिंह, फाजिल अली शाह, ये सभी इनके आश्रयदाता रहे। तोष निधि की बात करें तो तोष निधि श्री श्री श्रृंगवेरपुर, कुलपति मिश्र की बात करें तो आगरा इनका जन्म हुआ, राम सिंह इनके आश्रयदाता रहे। देव देव या देवदत्त सोलह सौ तिहत्तर से सत्रह सौ सड़सठ इटावा, आजम शाह, भवानी दत्त वैश्य, कुशल सिंह, सेठ भोगीलाल, उद्धोत सिंह, सुजान मणि, अली अकबर खां, इतने सारे इनके आश्रयदाता रहे। उनके आगे बढ़े तो यहाँ से आपको दिखाई दे रहा सैयद गुलाम नबी, जो सोलह सौ निन्यानवे से सत्रह सौ पचास बिलग्राम में इनका होता है, बिलग्राम। फिर उसके बाद रसलीन की बात करें तो रसलीन हरदोई, हरदोई में भिखारी दास, भिखारी दास टुयंग, देखिए यहाँ से इनका ही पूरा नाम है सैयद गुलाम, देखिए यहाँ से सैयद गुलाम नबी रसलीन इन्हीं का पूरा नाम है। और इनका यहाँ बिलग्राम जो हरदोई में है इनका जन्म स्थान रहा। भिखारी दास जी की बात करें तो भिखारी दास जी तयोंग के हैं, तयोंगा के हैं, जो हिंदूपति सिंह के यहाँ आश्रय रहे, जो प्रतापगढ़ में है तयोंगा। आगे बढ़े तो पद्माकर सिंह सत्रह सौ तिरपन से अठारह सौ तैंतीस बांदा में, रघु रघुराव अप्पा महाराज जैतपुर, नोने अर्जुन सिंह, परिक्षित, अनूप गिरी उपनाम हिम्मत बहादुर, रघुनाथ राव, प्रताप सिंह, जगत सिंह, भीम सिंह, दौलत राव सिंधिया, ये सभी इनके ये सभी इनके क्या रहे, आश्रयदाता रहे। चलिए आगे बढ़े तो यहाँ से हम लोग बढ़ने वाले हैं। राम आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चिंतामणि त्रिपाठी को रीति काव्य का प्रवर्तक माना है। आप ध्यान रखेंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चिंतामणि त्रिपाठी को रीति काव्य का प्रवर्तक माना है। चिंतामणि त्रिपाठी सिद्धांत रसवादी आचार्य थे। आप ये भी पॉइंट्स को नोट कर लेंगे। आगे बढ़े तो त्रिपा चिंतामणि त्रिपाठी के सहोदर मतीराम भूषण और जटाशंकर त्रिपाठी थे। भूषण वीर रस के कवि हैं, आप याद रखेंगे, भूषण वीर रस, वीर रस के कवि हैं। चित्रकूट के सोलंकी राजा रुद्र ने इन्हें कवि भूषण की उपाधि दी है, यह भी आप पॉइंट्स याद रखेंगे। डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने भूषण का मूल नाम पतिराम या मानीराम मान बताया है। आचार्य विशंबर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इनका मूल नाम ज्ञान ज्ञान जो धन घनश्याम सॉरी घनश्याम बताया है। आगे बढ़े तो महाराज छत्रसाल ने एक बार भूषण की पालकी की पालकी को कंधा लगाया था, जिस पर भूषण ने कहा था, शिवा को बखानो, शिवा को बखानो की बखानो छत्रसाल को। जिसपे ये भूषण कहे थे कि शिवा को बखानो की बखानो शिव बखानो छत्रसाल को। तो ये पॉइंट्स आप नोट कर लेंगे कि ये किसने कहा था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है कि भूषण के वीर रस के उद्गार सारी जनता के हृदय की संपत्ति है। शिवाजी और छत्रसाल की वीरता के वर्णन को कोई कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता, वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे, हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि किन्हें माने जाते हैं तो भूषण जी को माने जाते हैं।
मतिराम चिंतामणि त्रिपाठी और भूषण के सहोदर माने जाते हैं। मतिराम ने अपने ग्रंथों को अपने आश्रयदाताओं को समर्पित किया है जो निम्नांकित है। जहां से देख सकते हैं आप, आश्रयदाता जहांगीर, स्थान दिल्ली, इन्होंने ग्रंथ फूल मंजरी कहा जो साठ दोहों में किसी एक फूल का वर्णन है। जहांगीर का जो ये जहांगीर आश्रयदाता में जो इन्होंने फूल मंजरी लिखा उसमें साठ दोहों में से किसी एक फूल का वर्णन है। बिना आश्रयदाता के रसराज इन्होंने लिखा जिसमें सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में और श्रृंगार रस उसमें निरूपण किया गया है। भाव सिंह हाड़ा, भाव सिंह हाड़ा के आश्रयदाता में रहे, बूंदी लिखे इन्होंने ललित ललाम 1648, अलंकार निरूपण इसमें इन्होंने किया है। सेठ भोगनाथ सतसई की सतसई यहाँ पे ग्रंथ लिखे जो सोलह सौ इक्यासी बिहारी सतसई का अनुकरण किया गया है। ज्ञानचंद्र जो कुमायूं के कुमायूं कुमायूं यहाँ पे स्थान पे लिखा इन्होंने, जो अलंकार पचास पंचासी का 1690 में प्रकाशन बस रहा और अलंकार निरूपण इसमें भी इन्होंने किया। स्वरूप सिंह बुंदेला के आश्रय में रहकर इन्होंने बुंदेलखंड लिखा, वृत्त कौमुदी पे यहाँ इन्होंने चर्चा किया और 1701 में छंदों का इसमें निरूपण किया इन्होंने। अनुपलब्ध अनुपलब्ध लक्षण श्रृंगार इन्होंने लिखा, अनुपलब्ध साहित्य सार लिखा और नायिका भेद का निरूपण इसमें किया। तो उम्मीद है यहाँ तक पॉइंट आप समझ गए होंगे। तो चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं। तो अगला पॉइंट्स ये रहा आपके सामने, कहता है कि आचार्य शुक्ल ने वृत्त कौमुदी या छंदसार को महाराज शंभुनाथ सोलंकी के लिए लिखा गया माना है। आप ध्यान रखेंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वृत्त कौमुदी या छंदसार को महाराज शंभुनाथ सोलंकी के लिए लिखा गया माना गया है। मतिराम का प्रथम ग्रंथ फूल मंजरी है। जी आप ध्यान रखेंगे, मतिराम यहाँ पे बताया गया कि मतिराम का प्रथम जो ग्रंथ है वह फूल मंजरी है, किंतु डॉक्टर बच्चन सिंह ने रसराज को ही प्रथम ग्रंथ माना है। ध्यान रखेंगे, डॉक्टर बच्चन सिंह जी ने रसराज को ही प्रथम ग्रंथ माना है। आगे बढ़े तो कहता कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, मतिराम की सी रस स्निग्ध और प्रसाद पूर्ण भाषा रीति का अनुसरण करने वालों में बहुत ही कम मिलते हैं। ये पॉइंट्स को भी आप ध्यान रखेंगे। जसवंत सिंह हिंदी साहित्य के प्रधान आचार्य या शिक्षक के रूप में प्रसिद्ध हैं। जसवंत सिंह के साहित्य और आध्यात्मिक दो प्रकार की रचनाएं लिखी है जो निम्न है। यहाँ से भाषा भूषण ग्रंथ लिखे जिसमें 212 दोहों का अलंकरण किया गया, निरूपण किया गया। 212 दोहों के में अलंकरणों का अलंकारों का निरूपण हुआ। प्रबुद्ध चंद्रोदय संस्कृत नाटक प्रबुद्ध चंद्रोदय का ब्रजभाषा या पदानुवाद है। अपरोक्ष सिद्धांत, अनुभव प्रकाश, आनंद विलास, सिद्धांत बोध, सिद्धांत सार, वेदांत विषय का यहाँ पे निरूपण दिखाया गया है। चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़े तो यहाँ से सुखदेव मिश्र की बात किया गया है। तो सुखदेव मिश्र के संदर्भ में आचार्य शुक्ल जी ने लिखा है कि छंद शास्त्र पर इनका विशद निरूपण देखिए विशद निरूपण और किसी कवि ने नहीं किया, ध्यान रखेंगे आप बात को। इसका छंद शास्त्र पर इन इनका इनका सा विशद निरूपण और किसी कवि ने नहीं किया। सुखदेव मिश्र को राजा राज सिंह गौड़ ने कविराज की उपाधि दी है। अब ध्यान रखेंगे राजा राज सिंह कविराज की उपाधि सुखदेव जी को दी है। इनकी प्रमुख रचनाएं यहाँ पे बताया गया। नंबर फर्स्ट में विचार वृत्त विचार सत्रह सोलह सौ इकहत्तर, छंद विचार, उस वृत्त विचार या छंद विचार, फिर फजल अली प्रकाश, फिर नंबर थ्री में दिया गया, देखिए यहाँ पे नंबर थ्री में दिया गया रस रसार्णव, नंबर फोर में दिया गया, सॉरी यहाँ फोर में दिया गया है। देखिए फर्स्ट में इनको वृत्त विचार है, सेकंड में छंद विचार, थर्ड में अली फजल अली प्रकाश, फोर्थ में रसार्णव सिंगार लता, फिर उसके बाद सिक्स में दिया गया अध्यात्म प्रकाश और सेवेंथ में दिया गया दशरथ राय। तो ये इनके प्रमुख ग्रंथ यहाँ पे है। तोष रसवादी आचार्य हैं, तोष रसवादी आचार्य हैं, इनका मूल नाम तोष निधि है। इनकी प्रमुख कृतियां सुधा निधि है, नखशिखा नखशिख है और विनय शतक है। तो ये आप याद रखेंगे कि ये किनकी है, आप सिर्फ ये याद रखेंगे या नोट कर लेंगे। कुलपति मिश्र रस धनवादी ध्वनिवादी आचार्य थे। ये प्रसिद्ध कवि बिहारी लाल के भांजे थे। आप ध्यान रखेंगे बिहारी लाल के ये भांजे थे। कुलपति मिश्र का कविता काल सोलह सौ सड़सठ से सोलह सौ छियासी तक माना जाता है। कुलपति मिश्र के प्रमुख कृतियां निम्न है, जिसमें रस रहस्य सोलह सौ सत्तर, मम्मट के रस रहस्य का छायानुवाद किया गया, द्रोण पर्व सोलह सौ अस्सी महाभारत के द्रोण पर्व का पद पदबद्ध अनुवाद है इसमें, युक्ति तरंगनी अपर्याय सोलह सौ छियासी है, नखशिख अपर्याय है, संग्राम सार इनकी है। तो यहाँ से आप देख लिए। चलिए अगले पुस्तक अगले पॉइंट्स की ओर बढ़े तो यहाँ पे देखिए बताया गया कि डॉक्टर नागेंद्र ने एक अन्य पुस्तक दुर्गा भक्ति चंद्रिका का भी उल्लेख किया है। महाकवि देव का मूल नाम देवदत्त था। देव आचार्य और कवि दोनों रूपों में प्रसिद्ध थे। देवहित हरिवंश के अन्य संप्रदाय से दीक्षित थे। आप इसको याद रखेंगे कि देवहित हरिवंश के अनन्य संप्रदाय से क्या थे, दीक्षित थे। देव की प्रमुख रचना यहाँ पे आपको दिखाया गया, देख लीजिए। कहा है भाव विलास सोलह सौ नवासी, अस्तु या आधार इनका रहा है रस एवं नायक नायिका भेद वर्णन, अष्टयाम आठ पहरों में नायक नायिका के बीच का विलास वर्णन, भवानी विलास भवानी दत्त वैश्य को समर्पित है, राग रत्नाकर राग रागनियों के स्वरूप का वर्णन है, कुशल विलास कुशल सिंह के नाम पर आधारित है, देवचरित्र कृष्ण के जीवन से संबंध प्रबंध काव्य है, देवचरित्र आपने देखा प्रेम चंद्रिका उद्धोत सिंह को समर्पित है। उसके बाद आगे बढ़े तो यहाँ से जाति विलास, विभिन्न जाति एवं प्रदेशों की स्त्रियों का वर्णन है। रसविलास राजा मोतीलाल को समर्पित रचना है। शब्द या काव्य रसायन, शब्द शक्ति रसादि का वर्णन है। सुख सागर तरंग अनेक ग्रंथों मिले हुए कवित सवैये का संग्रह है। देव माया प्रपंच संस्कृत नाटक प्रबुद्ध चंद्रोदय का पदानुवाद है। देव शतक अध्यात्म संबंधी ग्रंथ है। सुजान सुजान विनोद और प्रेम तरंग, ये सभी यहाँ से आपने पॉइंट्स देखे। चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़े तो यहाँ से कहता है कि सुख सागर तरंग का संपादन मिश्र बंधुओं के पिता बालदत्त मिश्र ने सन अठारह सौ संतानवे ईस्वी में किया। डॉक्टर नागेंद्र ने सुख सागर तरंग को नायिका भेद का विश्वकोश माना है। आप ये पॉइंट्स को याद रखेंगे या नोट कर लें कि डॉक्टर नागेंद्र ने सुख सागर तरंग को नायिका भेद का विश्वकोश माना है। सर्वप्रथम शिव सिंह सेंगर ने देव की रचनाओं की संख्या बहत्तर बताई। कुछ विद्वानों ने बावन ग्रंथों का उल्लेख किया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल देव के कुछ अन्य कृतियां भी बताई है जो इस प्रकार है: वृक्ष विलास, पाव पावस विलास, ब्रह्मा दर्शन पचीसी, तत्व दर्शन पचीसी, आत्म दर्शन पचीसी, जग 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 दर्शन पचीसी, रसानंद लहरी, प्रेम दीपिका, नखशिख और प्रेम दर्शन। ये सभी इनके दस प्रमुख कृतियों को रामचंद्र शुक्ल जी ने बताया है। चलिए आगे बढ़े तो कहता है कि देव कविता में अभिधा को महत्व देते हुए काव्य रसायन में लिखते हैं। क्या लिखते हैं? अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लछाना लीन, अधम व्यंजना रस बिरस उल्टी कहत नवीन। ये इनके कुछ काव्य रचना में इन्होंने कविता के रूप में दिया है। आगे बढ़े तो यहाँ से कहता है कि डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी ने मध्यकालीन हिंदी काव्य भाषा पुस्तक में लिखा है, देव की ध्वनि संवेदनशीलता रीतिकालीन काव्य भाषा से अप्रितम है। रसलीन का मूल नाम गुलाब नबी था। ये मीर ये मीर तुफैल अहमद के शिष्य थे। रसलीन की प्रमुख कृतियां इस प्रकार है। अंग दर्पण, देखिए यहाँ से अंग दर्पण सत्रह सौ तिहत्तर सॉरी सत्रह सौ सैंतीस, अंगों का उपमा उत्प्रेक्षण से चमत्कार पूर्ण वर्णन है। रस प्रबोध सत्रह सौ इकतालीस ग्यारह सौ पंद्रह दोहे में रसों का वर्णन है। भिखारी दास का रचना काल यहाँ से बताया गया सत्रह सौ अट्ठाईस से सत्रह सौ पचास तक माना जाता है। भिखारी दास की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार है, जिनमें नामकोश, देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं, नामकोश सत्रह सौ अड़तीस कोश ग्रंथ, रस रसांश सत्रह सौ बयालीस रस के भेदों प्रभेदों का वर्णन, छंदार्णव पिंगल सत्रह सौ बयालीस छंदों का विस्तृत वर्णन, काव्य निर्णय सत्रह सौ छियालीस काव्य के भेदों प्रभेदों का वर्णन, काव्य देख लिया आप यहाँ से, श्रृंगार निर्णय सत्रह सौ पचास नायक नायिका भेद वर्णन, विष्णु पुराण भाषा विष्णु पुराण का दोहा चौपाई शैली में अनुवाद, शतरंज सती का शतरंज खेलने के तौर तरीके का वर्णन, अमर कोश संस्कृत का अमर कोश का पदानुवाद। तो ये सब पॉइंट्स यहाँ से आपने देखा। चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं। तो अगला पॉइंट्स ये रहा आपके सामने कि जयपुर नरेश प्रताप सिंह ने पद्माकर भट्ट को कवि राज शिरोमणि की उपाधि दी।
पद्माकर भट्ट की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार हैं, जिसमें हिम्मत बहादुर बली, बहादुर बिरुदावली दो सौ ग्यारह छंदों में हिम्मत बहादुर का शौर्य वर्णन प्रबंध काव्य है। पद्माभरण जो अलंकारों का वर्णन है। जगत विनोद छह प्रकाश एवं सात सौ इकतीस छंदों में नौ रसों का विवेचन है। प्रबोध पचासा भक्ति निरूपण है। गंगा लहरी सत्रह सौ सॉरी गंगा लहरी संस्कृत कवि जगन्नाथ कृत गंगा लहरी का पदानुवाद है। प्रताप सिंह बिरुदावली 117 छंदों में प्रताप सिंह का शौर्य वर्णन प्रबंध काव्य है। कवि प, कली पचीसी राम रसायन वाल्मीकि के रस, रामायण का छायानुवाद है। अली जाह प्रकाश महाराज ग्वालियर के नाम पर लिखा गया है। पद्माकर भट्ट ने होली, फाग और त्योहारों का वर्णन पूरी तल्लीनता के साथ किया है। रीतिकाल के प्रमुख अलंकार निरूपक ग्रंथ और आचार्य निम्न हैं जो यहाँ पे आपको दिखाए गए हैं। देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ दिखाया गया जसवंत सिंह जी, जसवंत सिंह भाषा भूषण, मतीराम ललित, देखिए यहाँ से ललित ललाम अलंकार पचीसी, भूषण शिवराज भूषण, श्रीधर कवि भाषा भूषण, रसिक सुमति अलंकार चंद्रोदय, रघुनाथ रसिक मोहन, गोविंद कवि कर्णाभरण, दुल्हा, दुल्हा यहाँ से आप देख सकते हैं दुल्हा कंठाभर, ऋषिनाथ अलंकार मणि, अलंकार मणि मंजरी, राम सिंह अलंकार दर्पण, पद्माकर पद्माभरण, गिरिधर गिरधर दास भारती भूषण। तो यहाँ से आपने देखा, फिर यहाँ से आपको यहाँ पे बताया गया है रीतिकाल, रीतिकाल के विविध काव्यांग निरूपक ग्रंथ यहाँ से, तो ये आप सभी ग्रंथ को देख लें। तो यहाँ चिंतामणि कवि कुल कर कल्पतरु, कुलपति राम रहस्य, देव काव्य रसायन अथवा शब्द रसायन, सुरति मिश्र काव्य सिद्धांत, कुमारमणि रसिक रसिक रसाल, श्रीपति काव्य सरोज, सोमनाथ शशिनाथ यानी रस पीयूष निधि, भिखारी दास। यहाँ से आप देख सकते हैं ये सभी पॉइंट्स को। तो उम्मीद है यहाँ से आप सभी पॉइंट्स देख लेंगे। अगर इसका pdf चाहिए तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहाँ आपको pdf मिल जाएगा। फिर यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ से कहा गया है कि रीति काल के रस निरूपक कवि और उनके ग्रंथ है। कुछ रचनाकर यहाँ पे बताए गए, तोष निधि, सुधा निधि इन्होंने लिखा। देखिए यहाँ से मतीराम रसराज लिखे, देव भाव विलास भवानी विलास रस विलास लिखे, भिखारी दास रस सरांश श्रृंगार निर्णय लिखे, रसलीन रस प्रबोध पद्माकर जगत विनोद, बेनी प्रवीण नवरस तरंग, प्रताप शाही व्यंग व्यंग्यार्थ कौमुदी, सुखदेव मिश्र रस रत्नाकर रसनार्णव श्रृंगार लता, मंडन रस रत्नावली, ग्वाल रसरंग, श्रीपति रससागर, याकूब खां रसभूषण। तो ये सभी इनके प्रमुख यहाँ पे देख रहे हैं आप कुछ रचनाकार और उनके ग्रंथ, तो ये सभी आप यहाँ से पढ़ लेंगे डाउनलोड करके। इसका टेलीग्राम का चैनल पे या इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा pdf, आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ें तो यहाँ से कहा गया है कि हिंदी के प्रमुख रीतिबद्ध कवि और उनकी प्रमुख रचनाएं इस प्रकार है, जिनमें चिंतामणि, चिंतामणि रस विलास, देखिए यहाँ से रस विलास, छंद विचार पिंगल, सिंगार मंजरी, कवि कुलपत्रु, कृष्ण चरित, काव्य विवेक, काव्य प्रकाश, कवित विचार, रामायण। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चिंतामणि से बहुत बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो ध्यान रखेंगे आप। चलिए अगले पॉइंट्स कुलपति मिश्र की बात करें तो रस रहस्य, संग्राम सार, युक्ति तरंगनी, नखशिख और दोहा और द्रोण पर्व, ये इनके हैं। कुमार पाल की बात, कुमार मणि की बात करें तो रसिक मंजरी, सॉरी रसिक रंजन, रसिक रसाल। देव की बात करें तो भाव विलास, भवानी विलास, काव्य रसायन। सोमनाथ जी की बात करें तो ये जाति विलास, देव माया प्रपंच, रस रस विलास, राम रत्नाकर, सुख सागर तरंग। आगे बढ़े, सॉरी ये सभी इनका देव जी का था, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, आप यहाँ ध्यान देंगे, ये सभी देव जी का था। सोमनाथ जी की यहाँ से शुरू होता है, रस पीयूष निधि, सिंगार विलास, कृष्ण लीलावती, पंचाध्यायी, सुजान विलास, माधव विनोद। भिखारी दास जी की बात करें तो देखिए यहाँ से रस सारांश, काव्य निर्णय, सिंगार निर्णय, छंदापर्ण पिंगल, शब्दनाम कोश, विष्णु पुराण भाषा, शतरंज शतिका। रसिक गोविंद की बात करें तो ये रसिक गोविंदा गोविंदानंद घन है, पिंगल, रसिक गोविंद, युगल रस माधुरी, समय प्रबंध, लक्ष्मण लक्ष्मण चंद्रिका, अष्टदेव भास भाषा। प्रताप सिंह प्रताप शाही की बात करें तो ये व्यंग्यार्थ कौमुदी 1825, काव्य विलास 1809, जयसिंह प्रकाश, सिंगार मंजरी, फिर सिंगार शिरोमणि, अलंकार चिंतामणि, काव्य विनोद और जुगल नक्सिक। अमीर दास जी की बात करें तो अमीर दास जी सभा मंडन 1827, वृत्त चंद्रोदय 1830, ब्रज विलास सतसई 1832, कृष्ण साहित्य सिंधु 1833, शेर सिंह प्रकाश 1840, फाग पचीसी, ग्रीष्म विलास, भागवत रत्नाकर, दूषण उल्लास, अमीर प्रकाश, वैद्य कल्पतरु, अश्व संहिता प्रकाश, ये सभी अमीर दास जी के हैं। गविल की गाव यहाँ से देखिए गवाल की बात करें तो यहाँ से इस तरह से, चलिए हम यहाँ पे जो जो इम्पोर्टेंट है ना उनके बारे में हम देख लेते हैं। तो यहाँ से आप इसका नोट करके pdf डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। तो पद्माकर भट्ट जी की बात करें तो हिम्मत बहादुर बिरुदावली, पद्माभरण, जगत विनोद, प्रबोध पचासा, गंगा लहरी, प्रताप सिंह बिरुदावली, कली पचीसी, ये इनकी है। मतीराम जी की बात करें तो यहाँ से फूल मंजरी, लक्ष्मण सिंगार, लक्षण सिंगार, साहित्य सार, रसराज, ललित ललाम, सतसई, अलंकार, पंचशिखा, वृत्त कौमुदी। उसके बाद भूषण जी की बात करें तो भूषण जी शिवराज भूषण, शिव शिवा बावनी और छत्रसाल दशक इन्होंने लिखा है। रस रूप की बात करें तो तुलसी भूषण सत्रह सौ चौवन में लिखा है। तो इस तरह से आपने यहाँ पे महत्वपूर्ण पॉइंट्स को देखे। अगले दिन हम लोग और आगे बढ़िया से देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ और थोड़ा सा पॉइंट्स आप यहाँ से देख लें कि डॉक्टर बच्चन सिंह ने लिखा है कि रीतिकालीन कवि कविता के सौदागर थे। ध्यान रखेंगे, रीतिकालीन कवि कविता के सौदागर बच्चन सिंह ने लिखा है। देव ने सुकवि को सुकवि को कविता का सौदागर कहा है। जी हाँ, अब ध्यान रखेंगे, देव कवि जी ने सुकवि को कविता का सौदागर कहा है। रीति काव्य को यौवन की रमणीयता का काव्य भी कहा जाता है। आप ये भी नोट्स रखेंगे, याद रखेंगे। नलिन विलोचन शर्मा ने रीतिकालीन काव्य की आलोचना पद्धति को भारतीय मनीषा का हासकालीन वर्गीकरण प्रेम कहा है। रीति सिद्ध कवि हम लोग कल से देखेंगे, अगले पॉइंट्स में, अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जा रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार। अगर आप इस चैनल पे हो नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। इसी तरह के मोटिवेशन के साथ फिर अगले वीडियो में हम आपसे मुलाकात करेंगे।